हेलो एवरीवन, सो आज की वीडियो में भी हम एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने वाले हैं, क्योंकि आपका exams अब स्टार्ट होने वाला है तो अपॉइंटमेंट का टॉपिक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। 2023 के जितने भी इंपॉर्टेंट Appointments हैं जो मोस्ट एंड मोस्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उससे इस वीडियो में कवर किया गया है एंड मोस्ट ऑफ द को हम ट्रिक से कवर करेंगे। इसी वीडियो में हम New Governors भी पढ़ेंगे एंड जो ब्रांड एम्बेसडर भी अपॉइंट किए गए हैं उसे भी। ओके, सो अब स्टार्ट करते हैं फटाफट से। तो सबसे पहला है director general of Indian coast guard, किसको अपॉइंट किया गया था? वी एस पठानिया को। अब यहाँ पर आप देख रहे हो किसकी बात हो रही है, इंडियन कोस्ट गार्ड की, यानी कि भारतीय तट रक्षा। अब एक तट रक्षा भी एक तरीके से क्या है, पाथ है, तो पाथ यानी कि वी एस पठानिया, तो क्या हो जाएगा V S Pathania. Okay, next है DG of national mission for clean Ganga, इसको अपॉइंट किया गया है जी अशोक कुमार को। अब यहाँ पे आप देख रहे हो क्लीन गंगा की बात हो रही है। ओके, गंगा क्या है, एक पवित्र नदी है और इसकी पूजा भी की जाती है। ओके, सो देखिए अगर जो श्रद्धालु होंगे ना गंगा को देख के वो शौक में चले जाते हैं, क्यों? क्योंकि गंगा बहुत गंदी हो गई है अब। ओके, तो शौक में चले जाते हैं, सो जी अशोक कुमार हो जाएंगे। ओके, नेक्स्ट है chairman of the commission for agriculture cost and prices C A C P, किसको अपॉइंट किया गया है? चेयरमैन, चेयरमैन विजय पॉल को, राइट। सो आप देख रहे हो ना यहाँ पे क्या लिखा है, यहाँ पे लिखा है agriculture cost and prices, right. और एग्रीकल्चर में हम क्या करते हैं, एग्रीकल्चर में हम लगाते हैं बीज। ओके, बीज लगाते हैं तभी तो हमें फसल मिलती है, तो क्या हो जाएगा, विजय पॉल हो जाएगा, बीज यानी कि विजय पॉल, राइट। नेक्स्ट है नेक्स्ट आईएमएफ चीफ इकोनॉमिस्ट, और किसको अपॉइंट किया गया है, पियरे ओलिवर गोरेंचियस। अब यहाँ पर आप देख रहे हो चीफ इकोनॉमिस्ट की बात हो रही है, ठीक है। तो देखिए चीफ इकोनॉमिस्ट किसको अपॉइंट किया जाएगा, जो धीरे धीरे से इकोनॉमी को आगे बढ़ने की बातें बताए, है ना, जो धीरे धीरे बताए, एक अपना प्लानिंग बताए कि हम ऐसे काम करें तो ऐसे बढ़ेगा। तो इकोनॉमिस्ट, चीफ इकोनॉमिस्ट किसको अपॉइंट किया जाएगा, जो धीरे धीरे एक अच्छी प्लानिंग बताए। तो धीरे से ही आपको ध्यान रखना है, धीरे पियरे, धीरे Pierre. Okay, so Pierre Olivier Gourinchas जो है इनको अपॉइंट किया गया है आईएमएफ का चीफ इकोनॉमिस्ट, राइट। नेक्स्ट है न्यू इसरो चीफ। तो न्यू इसरो चीफ कौन अपॉइंट हुए थे, रॉकेट साइंटिस्ट एस सोमनाथ, ठीक है, क्योंकि ये रॉकेट साइंटिस्ट हैं एस सोमनाथ। तो इसको आप बस ऐसे याद रखिए कि इसरो में जो न्यू चीफ बनाए गए हैं तो वो सोम को, यानी कि मंडे को, सोम को वो रॉकेट लॉन्च करते हैं, तो सोमनाथ, ठीक है। सो क्या हो जाएगा, एस सोमनाथ हो जाएंगे। ओके, नेक्स्ट है chairman of the Indian council of historical research, और किसको अपॉइंट किया गया, रघुवेंद्र तनवर। अब आप यहाँ पर देखो क्या लिखा है, Indian council of historical research, ठीक है। अब देखो हिस्टोरिकल रिसर्च हो रही है, ठीक है। तो हिस्टोरिकल रिसर्च जब हम करते हैं ना तो उसमें कई सारी चीज़ें हमें देखने को मिलती हैं। कुछ चीज़ें किसकी होती हैं, रघु की होती हैं। अब रघु मतलब क्या हो गया, भगवान जी हो गए। कुछ चीज़ें आपको देखने की मिलेंगी, बंदर वगैरह, है ना, हर टाइप की चीज़ें मिलती हैं। तो रिसर्च वगैरह होता है, तो ऐसे आपको ध्यान रखना है कि हिस्टोरिकल रिसर्च हो रहा है, कुछ चीज़ें रघु की मिली, कुछ चीज़ें बंदर की मिली। तो रघुवेंद्र तनवर जो है इनको अपॉइंट किया गया है chairman of the Indian council of historical research I C H R. Okay, next है आप देखिए आर्मी चीफ कौन है इस टाइम प्रेजेंट में, lieutenant general Manoj Pande. Navy कौन है, admiral R Hari Kumar. Air force के कौन है, विवेक राम चौधरी। और lieutenant general B S Raju कौन है, ये वाइस प्रेसिडेंट है इंडियन आर्मी के। ओके, सो ये तीनों Appointments आपको पता ही होंगी बहुत अच्छे से, क्योंकि मैंने आपको बहुत बार ये बताया भी है।
नेक्स्ट आप देखिए न्यू चेयरमैन ऑफ इफ्को और किसको अपॉइंट किया गया? दिलीप सांघनी को। अब देखिए इफ्को रिलेटेड है फार्मर के फर्टिलाइज़र से, तो आपने देखा होगा इफ्को के फर्टिलाइजर्स वगैरह आते हैं ना, तो कैसे हमें ध्यान रखना है, इफ्को रिलेटेड है फार्मर से, एग्रीकल्चर से, और फार्मर्स के लिए जो उनका एग्रीकल्चर होता है वो क्या होता है, उनका दिल होता है, है ना। फर्टिलाइज़र अच्छा होना चाहिए क्योंकि एग्रीकल्चर उनका दिल है फार्मर्स का, तो दिल यानी कि दिलीप सांघनी हो जाएंगे। ओके, नेक्स्ट है देखिए new chairman and MD of HPCL यानी कि हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड, किसको अपॉइंट किया गया है? पुष्प कुमार जोशी को। अब आप देखते हो ना पेट्रोल जो होता है उसमें थोड़ी सी अजीब सी स्मेल आती है, ओके, तो उस स्मेल को हटाने के लिए क्या मिलाया गया? पुष्प मिलाया गया। सो पुष्प कुमार जोशी हो जाएंगे, राइट। नेक्स्ट है director general of the National Institute of Electronics and Information Technology, किसको अपॉइंट किया गया है? डॉक्टर मदन मोहन त्रिपाठी। तो आप देख रहे हो ना नील्ट जो है, ये देखा होगा ट्रिपल सी के exam कराता है, ओके, कंप्यूटर का एक कोर्स है, राइट। तो कई सारे exams में फॉर्म फिल करने के लिए मांगते हैं ना कि आपके पास ट्रिपल सी होना चाहिए, तो वही है ये नील्ट, इसको अपॉइंट किया गया है डीजी डॉक्टर मदन मोहन त्रिपाठी, ठीक है। सो देखिए कंप्यूटर से रिलेटेड है ये, तो आपको इसे ध्यान रखना है, नील्ट कंप्यूटर से रिलेटेड है। और कंप्यूटर में और क्या चीज़ें होती हैं, मॉडम वगैरह भी होता है, तो मॉडम मदान, मॉडम मदान, ठीक है। सो मदन मोहन त्रिपाठी जो है इनको अपॉइंट किया गया है नील्ट का डायरेक्टर जनरल। ओके, नेक्स्ट है न्यू चेयरमैन ऑफ यूजीसी, किसको अपॉइंट किया गया है? मम्मी दाला जगदीश कुमार। अब देखिए यूजीसी किससे रिलेटेड है? यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन। अब हमारी रियल पढ़ाई जो स्टार्ट होती है वो यूनिवर्सिटी से स्टार्ट होती है, हम ग्रेजुएशन करते हैं, पीजी करते हैं, ओके। सो यूनिवर्सिटी ना हमें क्या देता है, एक जग का संदेश देता है कि कैसे हमें अब आगे प्रोसीड करना है। तो बस आपको ऐसे ध्यान रखना है, यूनिवर्सिटी क्या करता है, पूरे जग का संदेश देता है, ओके। तो जग का संदेश यानी कि जगदीश कुमार, सो मम्मी दाला जगदीश कुमार जो है he is appointed as new chairman of UGC, right. New director of the National Council of Educational Research and Training NCERT, किसको अपॉइंट किया गया? Professor Dinesh Prasad Saklani. Okay, so देखिए यहाँ पे एनसीईआरटी लिखा है ना, तो एनसीईआरटी बुक्स कौन से स्कूल्स में चलती है? तो सीबीएसई में चलते हैं, ओके। और सीबीएसई में एक स्कूल है कौन सा? दिल्ली पब्लिक स्कूल यानी कि डीपीएस। तो आप देखो दिनेश प्रसाद सकलानी डीपीएस, ठीक है। तो अगर ये क्वेश्चन आता है तो ऐसे आपको ध्यान रखना है, DPS Dinesh Prasad Saklani, right. Next is first women vice chancellor of JNU, किसको अपॉइंट किया गया? शांति श्री धुलिपुडी पंडित। अब आप यहाँ पे देख रहे हो ना, शांति श्री धुलिपुडी पंडित को अपॉइंट किया गया वाइस चांसलर जेएनयू यानी कि जवाहरलाल यूनिवर्सिटी। अब आप जानते हैं ना इस यूनिवर्सिटी में कुछ ना कुछ बवाल चलता रहता है, तो शांति बनी रहे इसलिए किसको अपॉइंट किया गया? एक वुमेन को अपॉइंट किया गया शांति बनाने के लिए। सो शांति श्री धुलिपुडी पंडित हो जाएंगी, okay. Next is director of Vikram Sarabhai Space Centre, किसको अपॉइंट किया गया? डॉक्टर एस उन्नीकृष्ण नायर। कैसे याद रखेंगे? तो आप यहाँ पर देख लो क्या लिखा है, Vikram Sarabhai Space Centre. Okay, so Vikram है ना अपने सारे भाइयों को लेके चला गया स्पेस में, तो स्पेस में जाएगा तो देखो आप ना हमें बस यहाँ से उठाना है विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर, यानी कि विक्रम अपने सारे भाई को लेके स्पेस में चला गया। तो देखो स्पेस में हम जाएंगे ना तो सब कुछ यूनिक सा दिखेगा, नया दिखेगा, तो यूनिक और नया, सो उन्नी नायर, ओके, सो उन्नी कृष्ण नायर, यूनिक और नया, तो उन्नी कृष्ण नायर जो है इनको अपॉइंट किया गया है director of Vikram Sarabhai Space Centre. Okay, Next is Pfizer India chairman, किसको अपॉइंट किया गया? प्रदीप शाह को। ओके, पी फाइजर से देखिए क्या समझ में आ रहा है, पी फाइजर यानी कि P Pfizer Pfizer fizz. Okay, तो देखिए आपने कई बार फिज पिया होगा ना, तो देखो फिज ना हम जब भी हम घर पे लेके आते हैं फ्रिज में डीप रख देते हैं, फ्रिज में डीप रख देते हैं कि और कूल हो जाए, तभी तो मज़ा आता है पीने में, और डीप रख देते हैं। तो डीप से ही आपको ध्यान रखना है, पाई फाइजर आए तो डीप रख देते हैं। So Pradeep Shah, right. Next is staff selection commission new SSC chairman, और ये अपॉइंटमेंट तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके exams के लिए, किसी ना किसी शिफ्ट में आ सकता है ये। एस किशोर, ओके, तो देखिए एसएससी का बहुत ज़्यादा शोर रहता है हर ईयर, तो शोर से ही आपको ध्यान रखना है, शोर एस किशोर। ओके, नेक्स्ट है चेयरमैन ऑफ सीबीएसई, किसको अपॉइंट किया गया? Nidhi Chhibber. Chairman of CBSE यानी कि central board of secondary education, तो अभी हमने पढ़ा था एनसीईआरटी, अब कौन आ गई सीबीएसई की, कौन है? निधि छिब्बर। ओके, सो देखिए सीबीएसई यानी कि सीबीएसई के स्कूल्स, और इसमें कहा जाता है ना कि बच्चों का भार बहुत ज़्यादा रहता है, बैग का इतना ज़्यादा सिलेबस होता है, है ना, तो भार बहुत ज़्यादा रहता है। तो बस आपको ऐसे ही याद रखना है, भार बहुत रहता है तो भार भीड़, सो निधि छिब्बर, भार भीड़ निधि छिब्बर। या आप इसको ऐसे भी थोड़ा रिलेट कर सकते हैं कि देखिए सीबीएसई में एडमिशन लेने के लिए ना आजकल बहुत ज़्यादा भीड़ हो गई है, है ना, हर कोई चाहता है, हर पेरेंट्स चाहते हैं कि उनका बच्चा सीबीएसई में पढ़े, भीड़ बढ़ गई है, तो भीड़ से आपको ध्यान रखना है, भीड़ भीड़, सो निधि छिब्बर, भीड़ निधि छिब्बर, ठीक है, भीड़ और भीड़। Okay, next is India's national maritime security coordinator by the government, किसको अपॉइंट किया गया? जी अशोक कुमार को, राइट। सो इंडिया का first national maritime security coordinator government के तरफ से किसको अपॉइंट किया गया? जी अशोक कुमार को। और अभी हमने पीछे भी पढ़ा था कि जी अशोक कुमार को क्या बनाया गया है? National mission for clean Ganga का, ओके, क्या बनाया गया था इनको? डीजी बनाया गया है, राइट। सो ध्यान रखिएगा, अभी हमने पढ़ा था ना DG of national mission for clean Ganga, so आपको ध्यान रखना है बहुत ज़्यादा अच्छे से, राइट। नेक्स्ट देखिए first women chief of SEBI किसको अपॉइंट किया गया? माधवी पुरी बुच को। अब यहाँ पर आप देखो सेबी लिखा है, security exchange board of India, SEBI यानी कि सब्जी, ठीक है। तो देखिए सब्जी से हमने खाया मैदा पूरी, तो सब्जी से मैदा पूरी, सो माधवी पुरी बुच, ठीक है, पहले भी हमने इसको ऐसे याद रखा था। Next is justice A K Sikri, और इनको अपॉइंट किया गया है chairperson of the Chardham project committee. अब चारधाम प्रोजेक्ट कमेटी का इनको चेयरपर्सन अपॉइंट किया गया है, ओके, जस्टिस ए के सीकरी को। सो देखिए कोई इंसान चार धाम पे क्यों जाता है, ओके, या आप ऐसे सोचो चार धाम पे जब भी हम लोग जाएंगे या कोई भी जाएगा तो कुछ ना कुछ नया सीख के आएगा। तो सीख से ही आपको ध्यान रखना है कि सीख सीकरी, एक ना एक चीज़ तो सीख के आएगा, तो एक सीख यानी कि एक के सीकरी हो जाएंगे, ओके। सो ऐसे आपको ध्यान रखना है। Next is Debashish Panda and he is appointed as chairman of Insurance Regulatory and Development Authority of India IRDAI। कैसे आप याद रखोगे? सो देखिए अगर कोई इंश्योरेंस रेगुलर चलेगा, ओके, तभी उसका डेवलपमेंट बना रहेगा, ओके। तो कोई इंश्योरेंस अगर रेगुलर बेसिस पे काम करेगा तभी उसका डेवलपमेंट बना रहेगा। तो बस कैसे याद रखना है, रेगुलर चले, डेवलपमेंट बना रहे, कैसे ये सब चीज़ें पॉसिबल हैं? जब तक देवों का आशीष ना हो। तो देवों का आशीष यानी कि देवाशीष पांडा, ओके, ऐसे आपको ध्यान रखना है। Next is Ranjit Rath and he is appointed as chairman and MD of Oil India Limited, okay. So देखिए ये सारे जो Appointments है ना हम लोग पहले भी बहुत बार पढ़ चुके हैं, तो I hope अब जो आप पढ़ोगे तो बिल्कुल अच्छे से पक्का हो जाएगा।
ओके, पक्का कर लेना है आपको। रंजीत रथ लिखा है ना, तो chairman and MD of Oil India Limited. अब आजकल आपको जितने भी व्हीकल्स देखो ना, सब मेनली ऑयल से ही चलता है। तो आजकल के अगर जो रथ बनेंगे तो वो भी किससे चलेंगे, ऑयल से चलेंगे। तो बस आपको याद रखना है कि अगर कोई रथ भी बनेगा तो वो भी किससे चलेगा, ऑयल से। Okay, so Ranjit Rath is appointed as chairman and MD of Oil India Limited, right. ऐसे आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट देखिए Jay Shah, and Jay Shah appointed as president of Asian Cricket Council, बहुत फेमस है, आपको पता भी होगा। ओके, नेक्स्ट है Jens Stoltenberg and he is appointed as secretary general North Atlantic Treaty Organisation यानी कि नाटो। ओके, और इनका जो टेंचर है एक साल तक बढ़ा दिया गया है। ओके, पीछे भी एक साल बढ़ा दिया गया है, अभी भी यही बने हुए हैं जेंस स्टोल्टनबर्ग। अब आप देखो ना, नाटो की बात हो रही है तो बहुत इंपॉर्टेंट ये भी अपॉइंटमेंट है, मे बी आपके इसी शिफ्ट में पूछ लिया जाए। नाटो यानी कि नाटो, क्योंकि देखिए यूक्रेन और रशिया का वॉर चला है तो इस बेसिस पे ओके ये जो अपॉइंटमेंट है इंपॉर्टेंट है। तो देखिए नाटो को हमने रिलेट कर दिया नाटो, ओके, नाटो को यानी कि नाटो। तो आप किसे कह रहे हो ना कि ना तो मुझे जीन्स अच्छी लगी, ओके, ना तो मुझे स्टोल अच्छी लगी, ना तो जीन्स ना तो स्टोल। तो जेंस स्टोल्टनबर्ग जो है इनको अपॉइंट किया गया है सेक्रेटरी जनरल नाटो का। ओके, नेक्स्ट आप देखिए DG of Geological Survey of India किसको अपॉइंट किया गया है, डॉक्टर एस राजू को। ओके, सो देखिए जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया लिखा है तो जियोलॉजिकल जब सर्वे होता है ना तो कई सारे राज निकल के आते हैं। ओके, तो कई सारे राज निकल के आते हैं, तो क्या हो जाएगा, डॉक्टर एस राजू। ओके, तो ऐसे आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट देखिए न्यू फॉरेन सेक्रेटरी किसको अपॉइंट किया गया, विनय कुमार क्वात्रा को। अब देखिए यहाँ पर क्योंकि फॉरेन सेक्रेटरी की बात हो रही है, ओके, तो फॉरेन में अगर कोई जाएगा ना तो कहीं ना कहीं एक खतरा होगा। आप अपने इंडिया से बाहर जाओ तो कई सारे आपने मूवीज़ देखे होंगे कि कोई इंडिया से कहीं बाहर गया उसके साथ कुछ हो गया, तो फॉरेन में जाना कैसा है, थोड़ा सा खतरा भरा है। तो खतरा यानी कि विनय मोहन क्वात्रा। ओके, ऐसे आपको ध्यान रखना है, राइट। नेक्स्ट है देखिए न्यू यूपीएससी चेयरमैन किसको अपॉइंट किया गया, मनोज सोनी को। अब इसे कैसे याद रखेंगे, तो देखिए यूपीएससी की बात हो रही है तो यूपीएससी में क्या कहा जाता है कि आपको रोज पढ़ना है मन लगा के और सोना नहीं है। तो ऐसे बोलते हैं ना, रोज पढ़ना है मन लगा के सोना नहीं है, सो क्या हो जाएगा, मनोज सोनी हो जाएगा, ठीक है। तो बहुत अच्छे से आपको ये भी याद रखना है, राइट। नेक्स्ट देखिए Iqbal Singh Lalpura and he is appointed as the chairperson of the National Commission for Minorities. Okay, minorities का इनको चेयरपर्सन अपॉइंट किया गया है। कैसे अब इसे हम याद रखने वाले हैं, तो आप यहाँ पर देखो ना लालपुरा लिखा है, तो लाल देखिए लाल कलर यानी कि रेड कलर का वहीं पे यूज होता है ना जो चीज़ माइनॉरिटी में हो, कम में हो। सो, किसको अपॉइंट किया गया, इकबाल सिंह लालपुरा को, the chairperson of the National Commission for Minorities. Okay, next is Vijay Sampla and he is appointed as the chairperson of the National Commission for Scheduled Caste NCSC. कैसे आप इसे याद रखोगे, तो देखिए विजय सांपला, सपला यानी कि संभाला। ओके, सो देखिए इन्होंने क्या जिम्मा लिया कि मैं नेशनल कमीशन का चेयरपर्सन बनूंगा और शेड्यूल कास्ट को संभालूंगा, तो संभाला सांपला। ओके, सो विजय सांपला, ऐसे आपको ध्यान रखना है।
नेक्स्ट है एंडी जेसी, ओके, और ये अमेजन के न्यू सीईओ बने थे। तो देखो आप यहाँ पे अमेजोन की बात हो रही है, ओके, तो देखिए अमेजोन में कहते हैं ना अपनी दुकान, तो अपनी दुकान पे कुछ भी मिल जाएगा, तो अपनी दुकान पे अंडे भी मिल जाएंगे, जर्सी भी मिल जाएगी, तो अंडे Jersey, so Andy Jassy, okay. Next is chairman of CBDT यानी कि central board of direct taxes, किसको अपॉइंट किया गया? नितिन गुप्ता को। अब डायरेक्ट टैक्स की बात हो रही है, सो देखिए अगर आप कोई चीज़ डायरेक्ट टैक्स दे रहे हो तो इट मीन्स आप डायरेक्ट पैसा दे रहे हो, तो उसका क्या बनेगा, आपको प्रॉपर बिल बना के दिया जाएगा कि हाँ आपने डायरेक्ट टैक्स पे किया, इतना आपने बिल दिया, और वो बिल कैसा दिखेगा, नीट एंड क्लीन दिखेगा, है ना। तो इनडायरेक्ट करोगे तो मान लो इनडायरेक्ट टैक्स पे कर रहे हो तो कोई आपको बिल नहीं मिला, डायरेक्ट कर रहे हो तो आपको बिल मिलेगा, दिखाई देगा, नीट एंड क्लीन होगा। तो नीट से ही आपको ध्यान रखना है नितिन गुप्ता, ओके। सो नितिन गुप्ता को चेयरमैन ऑफ सीबीडीटी अपॉइंट किया गया है, राइट। नेक्स्ट है तरुण कपूर एंड इनको अपॉइंट किया गया है एडवाइजर टू पीएम मोदी, यानी कि पीएम मोदी के सलाहकार, ठीक है, ध्यान रखना है आपको। नेक्स्ट है chief executive officer of rural electrification corporation limited, ministry of power. अब देखिए आरईसी का अपॉइंट किया गया है विवेक कुमार देवगन को, ओके। सो यहाँ पर आप देख रहे हो ना क्या लिखा है, इसकी बात हो रही है रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन कॉर्पोरेशन। अब देखिए गाँव वगैरह की जो रूरल एरियाज होते हैं उनका इलेक्ट्रिफिकेशन कैसा होता है, वीक होता है, है ना। तो वीक होता है कंपेयर करें अगर हम अर्बन में, तो वीक से ही आपको ध्यान रखना है, weak Vivek, weak Vivek, okay. So Vivek Kumar Devgan, okay. Next से देखिए CEO and MD of BSE stock exchange company, किसको अपॉइंट किया गया, सुंदर रमन रामामूर्ति को, okay. CEO and MD Bombay stock exchange का। अब इससे आप कैसे ध्यान रखोगे, सो देखिए बॉम्बे में गए, ओके, और आप कुछ स्टॉक एक्सचेंज कर रहे हो, किस चीज़ का स्टॉक एक्सचेंज कर रहे हो, सुंदर सुंदर मूर्तियों का, सो सुंदर रमन रामामूर्ति, ठीक है, ऐसे आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है new lieutenant governor of Delhi, किसको अपॉइंट किया गया, विनय कुमार सक्सेना को। अब यहाँ पर आप देख रहे हो दिल्ली, यानी कि दिल्ली को हिंदी में क्या कहा जाता है, नई दिल्ली। तो देखिए नई यानी कि विनय, नई विनय, तो विनय कुमार सक्सेना, ओके। नेक्स्ट है देखिए reappointed director general of W H O, किसको अपॉइंट किया गया है, डॉक्टर टेड्रोस गेब्रेयेसस को। अब यहाँ पर आप देखो डब्ल्यू एच ओ की बात हो रही है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की, और इनका डायरेक्टर जनरल फिर से अपॉइंट कर दिया गया। तो देखिए डब्ल्यू एच ओ कोविड के टाइम बार बार यही कह रहा था ना कि आप लोग रोज़ दवाई खाएं, घबराएं नहीं, है ना। तो कोविड के टाइम पे इनका क्या था कि रोज़ दवा खाओ, घबराओ नहीं, तो रोज़ यानी कि टेड्रोस घबराओ नहीं यानी कि गेब्रेयेसस, ओके। तो ऐसे आपको ध्यान रखना है, राइट। नेक्स्ट है देखिए director general of national informatics centre N I C, किसको अपॉइंट किया गया, राजेश गेरा को। अब देखिए इन्फॉर्मेशन की बात हो रही है ना, तो देखिए इन्फॉर्मेशन इंडिया की कोई भी होगी नेशनल इन्फॉर्मेशन, तो उसको बहुत सुरक्षा में रखा जाएगा, उसको एक घेरे में रखा जाएगा कि इन्फॉर्मेशन नेशनल से इंटरनेशनल ना हो जाए, बाहर ना चला जाए, ठीक है। तो ऐसे ही आपको ध्यान रखना है, घेरे में रखना पड़ेगा, सो राजेश घेरा, ओके, ऐसे आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है मेटा के न्यू चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर, किसको अपॉइंट किया गया, जेवियर ओलिवन। अब मेटा यानी कि हमने रिलेट कर दिया मेटा यानी कि मैदा, और मैदा से देखिए मैदा से कोई भी डिश बनती है तो ऑयल का यूज़ होता है, सो ओलिवन, सो जेवियर ओलिवन को अपॉइंट किया गया है।
नेक्स्ट है यूनियन बैंक एमडी किसको अपॉइंट किया गया? ए मनी मेखलाई, ठीक है। तो यूनियन बैंक की बात हो रही है, ओके। सो देखिए यूनियन बैंक में ना अगर आपकी कोई यूनियन बन गई, यूनियन बैंक में अगर आपकी कोई यूनियन बन गई ना, तो देखिए क्या होगा, पहली पहली बार में ना आपको सबको मिठाई तो खिलानी पड़ेगी। अब देखिए कहीं भी आप मान लो जॉब करने जा रहे हो, है ना, तो आपने देखा होगा यूनियन बनी रहती है आवाज़ उठाने के लिए, तो यूनियन बन गई आपकी यूनियन बैंक में, तो सब आपसे कह रहे हैं अरे वाह यूनियन बन गई, मनी से अपनी मिठाई खिलाओ अब, तो मनी मेखलाई, ठीक है। थोड़ा सा इमेजिनेशन करना है, मनी से अपनी मिठाई खिलाओ तो मनी मेखलाई, ओके, ऐसे आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है MD of State Bank of India SBI का किसको अपॉइंट किया गया है, यानी कि कौन अपॉइंटेड है, तो आलोक कुमार चौधरी, राइट। अब स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की बात हो रही है तो देखिए भारत में कोई भी एक बैंक है, ठीक है, यानी कि किसी भी स्टेट का जो बैंक है ना, तो सब में लॉक लगा के रखा जाता है, है ना, तो सारे बैंकों को लॉक लगाया जाता है। लॉक से ही आपको आलोक याद रखना है, आलोक कुमार चौधरी, ओके, और सभी बैंक यानी कि SBI. Next is chief executing officer of Prasar Bharati Gaurav Dwivedi. तो प्रसार भारती किसको अपॉइंट किया गया? गौरव द्विवेदी को, ठीक है। तो देखिए अगर आप किसी शो में पार्टिसिपेट कर रहे हो या किसी का शो अगर प्रसार हो रहा है, प्रसार हो रहा है, भारत में प्रसार हो रहा है, तो बहुत गौरव की बात है ना, तो गौरव द्विवेदी, ओके। सो कौन हो जाएंगे? गौरव द्विवेदी हो जाएंगे, ऐसे आपको ध्यान रखना है, ओके। तो मनरेगा का लोकपाल अपॉइंट किया गया है एन जे ओझा को, ठीक है। तो मनरेगा लोकपाल, मनरेगा एम्बुड्समैन किसको? एन जे ओझा, ठीक है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है new head of the Press Council of India किसको अपॉइंट किया गया? रंजना प्रकाश देसाई को। अब यहाँ पर आप देख रहे हो प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया लिखा है, ओके। तो देखिए जो प्रेस वाले होते हैं ना, तो कोई टॉपिक को वो लंबा लेके चलते रहते हैं। अगर कोई टॉपिक या कोई हाईलाइटेड चीज़ आ गई ना न्यूज़ में, तो उसको इतना ज़्यादा हाईलाइट करते हैं, बार बार उसी पे प्रकाश डालते हैं, है ना। तो बस आपको ध्यान रखना है, बार बार उसी चीज़ पे प्रकाश करते रहेंगे जब तक बहुत ज़्यादा दिन ना हो जाए। जैसे यूक्रेन का टॉपिक है, बस आप न्यूज़ खोलोगे Ukraine Russia, Ukraine Russia, Ukraine Russia, तो एक ही चीज़ पे प्रकाश डालते रहते हैं कई दिनों तक। तो प्रकाश यानी कि रंजना प्रकाश देसाई, ठीक है, ऐसे आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है Sandeep Kumar Gupta and he is appointed as chairman of GAIL यानी कि Gas Authority of India Limited, okay. So ध्यान रखना है आपको, संदीप कुमार गुप्ता को चेयरमैन बनाया गया है गेल का। नेक्स्ट है T Raja Kumar and he is appointed as FATF यानी कि फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स का, ओके। अब यहाँ पर आप देख रहे हो ना टी राजा कुमार की बात हो रही है, तो देखिए एक राजा ही है ना जिसको, जिसके पास फाइनेंशियली भी बहुत पैसा था, है ना, और उसके पास बहुत ज़्यादा टास्क करने के लिए फोर्स भी होती है। तो देखिए हमने राजा महाराजा का क्या हमें समझ में आता है कि एक राजा महाराजा है, उसके पास फाइनेंशियल भी बहुत पैसा है, कोई भी टास्क कराने के लिए फोर्सेज हैं बहुत ज़्यादा। सो एफ ए टी एफ का प्रेसिडेंट किसको अपॉइंट किया गया है? टी राजा कुमार को। नेक्स्ट है Brijesh Kumar Upadhyay and he is appointed as C M D of Goa Shipyard Limited. अब यहाँ पर आप देख रहे हो गोवा की बात हो रही है, गोवा शिपयार्ड, ओके। सो गोवा के शिप पे लोग घूमने जाते हैं, कैसे ध्यान रखना है, गोवा के शिप पे लोग घूमने जाते हैं क्योंकि गोवा के शिप पे जब घूमते हैं ना तो ठंडी ठंडी ब्रीज़ का एहसास होता है, तो ब्रीज़ का एहसास होता है, तो बस आपको ध्यान रखना है breeze Brijesh, breeze Brijesh. So Brijesh Kumar Upadhyay को अपॉइंट किया गया है C M D of Goa Shipyard Limited का, okay. Next is Sanjay Kumar and he is appointed as C M D of RailTel Corporation of India Limited R C I L.
ओके, तो देखिए जैसा नाम लिखा है वैसे हमें ध्यान रखना है। रेल टेल लिखा है ना, तो देखिए रेल की टेल, तो अगर रेल की टेल निकल गई, आप सोचो कार्टून की तरह सोचो, रेल की टेल निकल गई तो सब देख के सन रह जाएंगे ना, तो सन संजय कुमार। ओके, नेक्स्ट है देखिए Manoj Kumar and he is appointed as Khadi and village industry commission के न्यू चेयरमैन। ओके, कैसे आप याद रखोगे, तो सोचो आप ना कि न्यू चेयरमैन बनाया गया है आपको किसी विलेज में कोई इंडस्ट्री है उस चीज़ का, ठीक है, तो विलेज में कोई इंडस्ट्री है उसका न्यू चेयरमैन बनाया गया है, तो आपको बड़ा ना बेकार सा लगेगा, अरे यार मुझे शहर से बार बार कहाँ जाना पड़ रहा है, विलेज में जाना पड़ रहा है, शहर से विलेज में जाना पड़ रहा है। ओके, तो आपका मन नहीं करेगा जाने का, तो बस आपको ध्यान रखना है मनोज कुमार को फिर अपॉइंट किया गया है। कैसे हमने ध्यान रखा कि आपको चेयरमैन बनाया गया है, ओके, कोई इंडस्ट्री है विलेज में उस चीज़ का, तो आपका मन नहीं करेगा ना जाने का, सो मनोज कुमार को अपॉइंट किया गया है Khadi and village industry commission का न्यू चेयरमैन। ओके, नेक्स्ट है Sanjay Arora and he is appointed as New Delhi police commissioner. Okay, so देखिए न्यू दिल्ली में कुछ ना कुछ होता ही रहता है। ओके, सो न्यू दिल्ली के जो पुलिस है ना वो बहुत ज़्यादा सतर्क हो गई है कि अब कोई भी रोड़ा ना पड़े दिल्ली के काम में, तो कोई भी रोड़ा ना पड़े, तो संजय अरोड़ा को अपॉइंट किया गया है न्यू दिल्ली पुलिस का न्यू कमिश्नर। ओके, सो देखिए बस याद करने के लिए इस तरीके से रिलेट किया गया है, अदरवाइज नहीं लेना है आपको। नेक्स्ट है देखिए IFS officer Shweta Singh and she is appointed as director of PMO. अब प्राइम मिनिस्टर के ऑफिस में इनको अपॉइंट किया गया है श्वेता सिंह को, कैसे आप याद रखना है, तो देखिए प्राइम मिनिस्टर जो है ना उनको आपने देखा होगा वाइट वाइट कपड़े ज़्यादा पहनते हैं। ओके, तो उनको श्वेत रंग ज़्यादा पसंद है, तो श्वेत से ही आपको ध्यान रखना है, श्वेत यानी कि श्वेता सिंह, राइट। नेक्स्ट है Nallathambi Kailaselvi and he is appointed as first women director general of council of scientific and industrial research CSIR। Okay, so CSIR का पहली वुमेन किसको अपॉइंट किया गया है, नल्ला थम्बी कैला सेल्वी। ओके, अब देखिए साइंटिफिक एंड इंडस्ट्रियल रिसर्च जो भी वुमेन करेगी ना तो वो नल्ला तो बैठी नहीं रहेगी, कहते हैं ना बस नल्ला बैठा रहता है उस टाइप से, तो वो नल्ली या नल्ला तो बैठी नहीं रहेगी ना, तो नल्ला थम्बी कैला सेल्वी को अपॉइंट किया गया है council of scientific and industrial research का डायरेक्टर जनरल। ओके, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना है आपको। Rajesh Verma and he is appointed as secretary to president Draupadi Murmu. अब द्रौपदी मुर्मू का प्रेसिडेंट अपॉइंट किया गया है, सॉरी प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू का सेक्रेटरी अपॉइंट किया गया है राजेश वर्मा को। ठीक है, सो देखिए अब प्रेसिडेंट का अपॉइंट किया गया है तो प्रेसिडेंट जो भी कहेंगे उनको राजी करना पड़ेगा ना, बार बार राजी राजी, हाँ sir, yes ma'am, yes ma'am, तो राजी यानी कि राजेश वर्मा, ठीक है, उनकी हर बात पे राजी होना पड़ेगा, ऐसे आपको ध्यान रखना है। Next is Adidas CEO and Bjorn Gulden is appointed as CEO of Adidas for 2023, right? Okay, next देखिए Samir V Kamat and he is appointed as DRDO chairman. Samir V Kamat की बात हो रही है डीआरडीओ के चेयरमैन। ओके, सो देखिए डीआरडीओ में ना अगर आप देखोगे तो बहुत सारे वेपन्स देखने को मिलते हैं ना, तो defence के वेपन्स देखने को मिलेंगे, तो वो वेपन्स ना कम नहीं देखने को मिलेगा, कम तो होगा नहीं, कम से कामत यानी कि समीर वी कामत। ओके, नेक्स्ट देखिए former Indian captain Dilip Tirkey and he is appointed as president of Hockey India. तो देखिए Tirkey and hockey, Tirkey and hockey. Okay, so कौन हो जाएंगे?
Dilip Tirkey appointed as president of Hockey India. Okay, next से देखिए lieutenant general Anil Chauhan as the new chief of defence staff, यानी कि न्यू सीडीएस बनाया गया है किसको? अनिल चौहान को। ओके, सो याद रखना है आपको बहुत अच्छे से, न्यू सीडीएस अनिल चौहान। पहले कौन थे? General Bipin Rawat, who had been India first chief of defence, यानी कि फर्स्ट सीडीएस थे, राइट। जनरल बिपिन रावत एंड दूसरे कौन बन गए? अनिल चौहान। ओके, नेक्स्ट से देखिए doctor mister Srinivas and he is appointed as director of New Delhi All India Institute of Medical Sciences AIIMS. Okay, तो एम्स के न्यू डायरेक्टर अपॉइंट किए गए हैं डॉक्टर एम श्रीनिवास। अब देखिए एम्स में अगर बच्चे क्वालिफाई कर लेते हैं तो उनको वही निवास करना पड़ेगा ना अपना, तो वही निवास तो Srinivas. Next is senior advocate R Venkataramani and he is appointed as new attorney general of India. New attorney general of India, okay, तो देखिए अटॉर्नी जनरल तो यानी कि वकील, ओके, तो अटॉर्नी जनरल से रिलेट करना है आपको पावर ऑफ अटॉर्नी, ठीक है। तो देखिए कई सारे लोग जो होते हैं ना अपनी पावर ऑफ अटॉर्नी बहुत संभाल के रखते हैं, तो बस आपको ध्यान रखना है पावर ऑफ अटॉर्नी कहाँ संभाल के रखा, अपने ब्लैंकेट में रखा, ठीक है। तो blanket Venkat, blanket Venkat, so Venkat Ramani, ठीक है, तो ऐसे आपको ध्यान रखना है। ओके, नेक्स्ट से देखिए न्यू डीजी ऑफ सीआरपीएफ किसको अपॉइंट किया गया? Sujoy Lal Thaosen, CRPF Sujoy Lal Thaosen. New DG of ITBP Anish Dayal Singh, ठीक है। तो ये दोनों बहुत पक्के से आप ध्यान रखिए। DG of CRPF Sujoy Lal Thaosen, new DG of ITBP Anish Dayal Singh, ठीक है। तो देखिए इंडर, इंडियन तिब्बतन बॉर्डर पुलिस जो होती है, ओके, तो अगर बॉर्डर पे कोई भी आ जाएगा ना तो बिल्कुल भी इंडिया दया नहीं करेगी, राइट। बॉर्डर पे कोई आ जाएगा दया नहीं करेगी, सो दयाल सिंह, ठीक है। तो ऐसे हमने इसको भी ध्यान रखा था, तो ध्यान रखिएगा CRPF Sujoy Lal Thaosen, ITBP Anish Dayal Singh. Next is chairman of GAIL Sandeep Kumar Gupta, ठीक है। तो गेल संदीप कुमार गुप्ता ध्यान रखना है आपको। नेक्स्ट है next chief justice of India किसको अपॉइंट किया गया? जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ को, जो फिफ्टी एट चीफ जस्टिस है इंडिया के। बहुत इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट है ये, तो आप लोग जानते ही हैं, इसे तो कुछ याद करने की जरूरत ही नहीं है। ओके, नेक्स्ट से आप देखिए new controller general of accountant CGA किसको अपॉइंट किया गया? भारती दास को। अब अकाउंट्स की बात हो रही है तो सोचा गया कि क्यों ना अब इस बार अपना अकाउंट्स बनाने का काम किसी भारतीय को दिया जाए। Okay, so new controller general of accountants किसको अपॉइंट किया गया? भारती दास को, राइट। ऐसे आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है principal scientist ISRO Aditya L one mission. तो देखिए इसरो का जो मिशन है आदित्य एल वन, इसके प्रिंसिपल साइंटिस्ट अपॉइंट किए गए हैं डॉक्टर शंकरा सुब्रमण्यन के, ठीक है। और ये आदित्य एल वन जो है ये first observatory class space based solar mission है इंडिया का, यानी कि एक सोलर मिशन है इंडिया का आदित्य एल वन, ओके। और इसका प्रिंसिपल साइंटिस्ट अपॉइंट किया गया है शंकरा सुब्रमण्यन के को, ठीक है, ध्यान रखना है आपको। नेक्स्ट है बीसीसीआई प्रेसिडेंट किसको अपॉइंट किया गया? रॉजर बिनी, ओके। तो देखिए बीसीसीआई का प्रेसिडेंट किसको अपॉइंट किया जाएगा? जो रोज रोज बढ़िया प्रेसिडेंसी करे, तो बढ़िया प्रेसिडेंसी जिसने कर दी उसको मिल गया ये पोस्ट, रॉजर बिनी, ठीक है, ऐसे आप ना ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट देखिए V R Krishna Gupta and he is appointed as chairman of BPCL यानी कि भारत पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन। यहाँ पर आप देख रहे हो वी आर कृष्णा लिखा है, तो वी आर से आपको ध्यान रखना है वी आर यानी कि वीर, ओके। अब आप यहाँ देखो भारत पेट्रोलियम, तो देखिए अगर भारत में पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, पेट्रोल बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, तो भारत क्या हो जाएगा, एक वीर कंट्री हो जाएगी, मजबूत कंट्री। तो वीर कृष्ण गुप्ता को अपॉइंट किया गया है चेयरमैन ऑफ बीपीसीएल। इस तरीके से रिलेट करके आपको ये भी ध्यान रखना है। नेक्स्ट देखिए Subhrakant Panda and he is appointed as president of FICCI। तो एफआईसीसीआई से हम क्या ध्यान रखेंगे, फीका, ओके। सो देखिए अगर आप के घर में कोई फंक्शन है, ओके, और आपने कोई डिश बनाई और वो फीका कर दिया, तो क्या हो गया, शुभ काम में ना कांटा लग गया। तो डिश आपने बनाई किसी शुभ काम के लिए, वो फीकी पड़ गई, तो क्या हो गया, शुभ काम में लग गया कांटा। सो शुभ्रकांत पांडा को अपॉइंट किया गया है प्रेसिडेंट ऑफ FICCI, ओके, ध्यान रखना है आपको। नेक्स्ट है तैयब इकराइम। तैयब इकराइम जो है ये एशियन हॉकी फेडरेशन के सीईओ है एंड इनको अपॉइंट किया गया है इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन का प्रेसिडेंट, ओके, ध्यान रखना है आपको। तो देखिए हॉकी जब भी खेला जाता है ना, तो जो भी प्लेयर होता है ना, तब तक वो शांत नहीं बैठता तब तक एक गोल ना कर ले। तो आपको ऐसे ध्यान रखना है कि हॉकी प्लेयर ना तब तक शांत नहीं बैठेगा तब तक एक गोल ना करे, तो तब तक एक गोल यानी कि तैयब इकराम, ओके, ऐसे आपको इसको ध्यान रखना है। Justice Ritu Raj Awasthi and he is appointed as chairperson of law commission constituted after four year, okay. So देखिए अध्यक्ष बनाया गया इनको विधि आयोग का, जो चार साल के बाद गठित किया गया है। अब यहाँ पर देखो आप क्या लिखा है, लॉ कमीशन। तो देखिए भारत का लॉ ना कैसा है, तो भारत का लॉ इतना इजी है कि हम आराम से राज कर सकते हैं, है ना। तो भारत की जो कानून व्यवस्था है, तो व्यवस्था है, अवस्था है, वो ऐसी है कि हम आराम से राज कर सकते हैं, है ना, कोई प्रॉब्लम तो है नहीं, तो राज कर सकते हैं, इस तरीके की अवस्था है या इतनी व्यवस्था है। तो ऐसे आपको ध्यान रखना है, राज कर सकते हैं, अवस्था है। सो राज अवस्थी को अपॉइंट किया गया है chairperson of law commission constituted after four year, बहुत अच्छे से ध्यान रखना है। नेक्स्ट है Vineet Kumar and he is appointed as CEO of KYC यानी कि Khadi and village industry commission. अभी देखिए हमने पीछे पढ़ा था चेयरमैन, तो चेयरमैन किसको अपॉइंट किया गया था, मनोज कुमार को, ओके, एंड सीईओ किसको अपॉइंट किया गया है, विनीत कुमार को। तो दोनों ही आपको बहुत अच्छे से ध्यान रखना है, विनीत कुमार का सीईओ एंड मनोज कुमार को chairman, right. Next is PT Usha and she is appointed as first women president of Indian Olympic Association. Okay, PT Usha को अपॉइंट किया गया है first women president Indian Olympic Association को, ठीक है। तो देखिए ओलंपिक एसोसिएशन में एक वुमेन को अपॉइंट किया गया, ओके, ताकि जो फीमेल प्लेयर्स हैं, वुमेन्स हैं, उनके अंदर और उषा भर जाए, है ना, तो उषा भर जाए, सो पीटी उषा को अपॉइंट किया गया, बहुत इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट है और ये तो आपको ऐसे भी याद होना चाहिए। नेक्स्ट है Shri K V Saji and he is appointed as chairman of NABARD. Okay, NABARD का अपॉइंट किया गया है के वी साजी को। ओके, सो देखिए नाबार्ड क्या करती है, ये भी एक तरीके से जो भी एग्रीकल्चर वाले जो सेक्टर है उनको देती है ये लोन। कैसे हम ध्यान रखेंगे, नाबार्ड भी रिलेटेड है एग्रीकल्चर से, एग्रीकल्चर का बैंक है एक तरीके से। ओके, सो देखिए एग्रीकल्चर का बैंक है और एग्रीकल्चर में सब्जी वब्जी भी उगाई जाती है ना, तो सब्जी सैजी, सब्जी सैजी। तो आपको कैसे ध्यान रखना है ना, नाबार्ड ना लोन देती है एग्रीकल्चर सेक्टर को ताकि सब्जी वगैरह उगाई जा सके, है ना। तो सब्जी साजी, तो किसको अपॉइंट किया गया, के वी साजी। सो चेयरमैन नाबार्ड का किसको अपॉइंट किया गया, श्री के वी साजी सब्जी, ऐसे ध्यान रखिएगा। Next is senior nuclear scientist Dinesh Kumar Shukla and he is appointed as chairperson of the Atomic Energy Regulatory Board AERB. Okay, किसको अपॉइंट किया गया, दिनेश कुमार शुक्ला को। अब यहाँ पर आप देखो एटॉमिक एनर्जी की बात हो रही है, ठीक है। तो देखिए एटॉमिक एनर्जी बहुत ज़्यादा डेंजरस है, तो बस कैसे याद रखना ना, अगर एटॉमिक एनर्जी का ज़्यादा यूज़ होगा तो सब कुछ नाश हो जाएगा, तो सब कुछ नाश हो जाएगा, यानी कि दिनेश, तो नाश दिनेश। ओके, सो दिनेश कुमार शुक्ला को अपॉइंट किया गया है AERB का न्यू चेयरमैन। ओके, ऐसे आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट अब हम पढ़ने वाले हैं 2023 के Appointments, यानी कि आज स्टार्ट होगा हमारा जनवरी से। ओके, और जो भी चेंजेस हुए हैं ना तो वो मैंने अपडेट कर ही दिया है आपको। नेक्स्ट है देखिए Anil Kumar Lahoti and he is appointed as new chief executive officer and chairman of railway board. Okay, बहुत इंपॉर्टेंट है, रेलवे बोर्ड के न्यू चेयरमैन कौन अपॉइंट किए गए हैं, अनिल कुमार लाहोटी। तो यहाँ पर आप देख लो क्या लिखा है, रेलवे बोर्ड, और रेलवे को देखते ही एक ही चीज़ ध्यान में आती है, रेलवे की गाड़ी, रेलवे की ट्रेन से, रेलवे की गाड़ी से हम कहाँ जा रहे हैं, लाहौर, तो लाहौर एंड लाहौती। सो अनिल कुमार लाहौती। Exam में क्वेश्चन आएगा कैसे आप डील करोगे, रेलवे बोर्ड के नाम से आपको ध्यान आएगा ट्रेन, ट्रेन से जा रहे हैं लाहौर, सो लाहौती। ओके, ऐसे ध्यान रखते हैं। नेक्स्ट है श्री गांजी कामला वी राव, जो एक आई एस है and he is appointed as chief executive officer of the food safety and standard authority of India FSSAI. ठीक है, तो कि फसाई यानी कि FSSAI को रिलेट कर दिया हमने फसाई। ठीक है, तो देखिए अगर फूड में कोई गलत काम हो रहा होगा, ओके, फूड की सेफ्टी में अगर कुछ गलत काम हो रहा होगा तो लोग जाएंगे फंस। तो जैसे कि गलत काम, जैसे कि गांजा मिला दिया, ओके, तो अगर कोई गांजे का काम करेगा तो जाएगा फंस। तो फंस यानी कि फसाई, गांजा यानी कि श्री गांजी कामला वी राव आई एस। ठीक है, तो श्री गांजी कामला वी राव को अपॉइंट किया गया है चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर फसाई का। ठीक है, ऐसे आपको रिलेट करके ध्यान रखना है। नेक्स्ट है Santosh Kumar Yadav and he is appointed as the chairman of the National Highway Authority of India. Okay, so देखिए हाईवे पे जाते हैं ना तो कहते हैं ना कि हाईवे पे शांति से जाना चाहिए, शांति संतोष, शांति संतोष, या आप इसे ऐसे भी कह सकते हैं कि हाईवे पे जब भी हम जाते हैं तो कहते हैं ना घर वाले कि शांति से जाना, शांत रहना, है ना, तो शांत रहना, गाने वाने मत बजाना, आराम से जाना, गाड़ी से जा रहे हो तो शांत से संतोष। ओके, ऐसे भी आप ध्यान रख सकते हो, संतोष कुमार यादव। नेक्स्ट है first women chief secretary of Telangana, किसको अपॉइंट किया गया है, शांति कुमारी को। अब तेलंगाना की यहाँ पर बात हो रही है तो तेलंगाना यानी कि तेल। ओके, सो देखिए हम तेल कब लगाते हैं सर पे, जब सर में दर्द हो रहा होता है, किस वजह से, शांति के लिए। कहते हैं ना सर में तेल लगा लो शांति मिलेगी, ठंडा ठंडा कूल कूल, तो शांति कुमारी। ओके, नेक्स्ट है former DG of BSF पंकज कुमार सिंह को अपॉइंट किया गया है deputy national security adviser. Okay, so देखिए फॉर्मर डीजी है बीएसएफ के पंकज कुमार सिंह को, इनको अपॉइंट किया गया है deputy national security adviser. Okay, deputy किया गया है एनएसए का, ध्यान रखना है आपको। नेक्स्ट है मद्रास हाई कोर्ट के जज किसको अपॉइंट किया गया है? लॉयर विक्टोरिया गौरी। अब देखिए यहाँ पे मद्रास लिखा है, मद्रास यानी कि हमारी क्या हो जाएंगी? मदर। ओके, और देखिए मदर कौन होता है? गौरी माता। तो लॉयर विक्टोरिया गौरी, इनको अपॉइंट किया गया है मद्रास हाई कोर्ट का जज। ओके, ध्यान रखना है आपको। ओके, सो देखिए यहाँ पर हम पढ़ने वाले हैं फ्रेश अपॉइंटमेंट से हुई है Governors की, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि रिसेंटली अपॉइंट किए गए हैं ये Governors. तो देखिए गवर्नर ऑफ अरुणाचल प्रदेश किसको अपॉइंट किया गया है? लेफ्टिनेंट जनरल कलवालिया त्रिवेक्रम परनेक को। कैसे हम याद रखेंगे? तो देखिए अरुणाचल लिखा है ना, तो यहाँ क्या लिखा है? अरुणाचल। ओके, तो अरुणा देखिए चल रही है, कैसे ध्यान रखना है? अरुणाचल यानी कि अरुणा चल रही है, तो चल रही है किससे चलेगी वो? पैरों से चलेगी, तो पैरों से चलेगी यानी कि परनायक। ओके, अरुणा चलेगी प्रदेश, ठीक है, तो अरुणा चल रही है किससे चलेगी? पैरों से, तो पैर यानी कि Parnaik. Okay, so lieutenant general Kalbelia Trivikram Parnaik जो है, जो ये रिटायर्ड हैं, ओके, इनको अपॉइंट किया गया है गवर्नर अरुणाचल प्रदेश का, राइट। ऐसे आपको ध्यान रखना है। ओके, नेक्स्ट आप देखिए गवर्नर ऑफ सिक्किम किसको अपॉइंट किया गया है? लक्ष्मण प्रसाद आचार्य को, ठीक है, सिक्किम लिखा है ना यहाँ पे। ओके, तो देखिए कहते हैं ना कि अगर आप सिख हो तो मंदिर का प्रसाद खा लो। ओके, मंदिर का प्रसाद खा लो, आचार्य से ले आओ, सो प्रसाद आचार्य को अपॉइंट किया गया है। नेक्स्ट देखिए गवर्नर ऑफ झारखंड किसको अपॉइंट किया गया है? सीपी राधाकृष्णा को। ओके, सो देखिए इसकी कोई प्रॉपर ट्रिक तो मुझे समझ में नहीं आई, तो बट अगर आप इसे याद रखना चाहो तो आप इसे ऐसे याद रखिए कि देखिए झारखंड लिखा है ना, तो झारखंड यानी कि झाड़ी। ओके, सो देखिए अगर आपके घर में राधा और कृष्ण जी आएंगे तो आप उनको झाड़ी में तो रखोगे नहीं, घर के अंदर ले जाओगे, झाड़ी में नहीं रखोगे ना। सो देखिए अगर ऑप्शन आता है ना कि किसको अपॉइंट किया गया तो इजीली आप एलिमिनेट कर लोगे कि झाड़ी में हम राधा और कृष्ण जी को नहीं बुलाएंगे। सो राधा कृष्ण, सीपी राधा कृष्ण को अपॉइंट किया गया है governor of Jharkhand, right. Next है देखिए गवर्नर ऑफ हिमाचल प्रदेश किसको अपॉइंट किया गया? शिव प्रताप शुक्ला। अब आप देखो यहाँ पे हिमाचल लिखा है तो आप हिमाचल चढ़ रहे हो तो आप सोचो कि आप हिमाचल चढ़ रहे हो तो हिमाचल पे चढ़ते चढ़ते क्या हो जाएगा, आपके बॉडी का टेम्परेचर बढ़ जाएगा, है ना, टेम्परेचर बढ़ जाएगा यानी कि ताप बढ़ जाएगा, तो ताप प्रताप, ताप प्रताप। सो शिव प्रताप शुक्ला को अपॉइंट किया गया है गवर्नर ऑफ हिमाचल प्रदेश। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और हो सकता है यहाँ से भी आपका गवर्नर जो अभी चेंज हुए हैं क्वेश्चन बिल्कुल पूछा जा सकता है यहाँ से। ओके, 99% चांस है Appointments का, तो ये वाला जो गवर्नर वाले हैं ना बहुत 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 अच्छे से याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट से देखिए गवर्नर ऑफ असम किसको अपॉइंट किया गया है? गुलाब चंद कटारिया को, ठीक है। असम लिखा है यहाँ पे, ओके, तो असम यानी कि शाम, शाम को हमें क्या देखने को मिलता है? चांद। सो गुलाब चंद कटारिया। नेक्स्ट है गवर्नर ऑफ आंध्र प्रदेश किसको अपॉइंट किया गया है? तो श्री सॉरी एस अब्दुल नज़ीर को। अब आंध्र प्रदेश लिखा है यहाँ पे, तो देखिए आंध्र से यानी कि थोड़ा सा रिलेट हो रहा है ब्लाइंड से, ठीक है। तो ब्लाइंड यानी कि नज़र नज़ीर, ब्लाइंड नज़र नज़ीर, ठीक है। तो ऐसे आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। देखिए बस याद करने के लिए रिलेट किया है, ओके। सो नेक्स्ट है, अब देखिए अब हम क्या पढ़ने वाले हैं, ओके। सो देखिए अब हम पढ़ने वाले हैं जो Governors पहले से कहीं स्टेट में अपॉइंट थे और उनको चेंज कर दिया गया है, ठीक है, इधर से उधर पटक दिया उनको, ऐसे आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो देखिए governor of Andhra Pradesh appointed as governor of Chhattisgarh. अब गवर्नर जो थे आंध्र प्रदेश के, ओके, इनको अपॉइंट कर दिया गया है छत्तीसगढ़ का। कौन है? जस्टिस बिस्वा भूषण हरिचंद्रा, ओके। छत्तीसगढ़ लिखा है ना यहाँ पे, तो देखिए छत्तीसगढ़ कैसे आप याद रखोगे कि देखिए अगर कोई आपको क्षति पहुंचाएगा ना तो बार बार आप किसका नाम लोगे, हरि का नाम लोगे, है ना, हरि चंदन का नाम लोगे। ऐसे ही आपको ध्यान रखना है कि बार बार कोई आपको क्षति पहुंचाएगा तो आप बार बार बीस बीस बार किसका नाम लोगे, हरि चंदन का, हरि भगवान का। सो बिस्वा भूषण हरिचंदन को अपॉइंट कर दिया गया है अब गवर्नर छत्तीसगढ़ का, ओके। नेक्स्ट है governor of Chhattisgarh appointed as governor of Manipur. अब गवर्नर जो थे छत्तीसगढ़ के उनको अपॉइंट कर दिया गया है मणिपुर का। सो आपको एक बात ध्यान रखनी है कि जो मैंने ये बॉक्स में हाईलाइट कर रखा है ना, अब ये यहाँ के अपॉइंट हो गए प्रेजेंट में, ध्यान रखना है आपको। तो मणिपुर का किसको अपॉइंट कर दिया गया, अनुसुईया उइके। तो देखिए अगर आपके पास मनी है ना तो हर कोई आपकी बात सुनेगा, सुनेगा अनुसुईया, ओके, ऐसे ध्यान रखना है। नेक्स्ट है governor of Manipur appointed as governor of Nagaland. अब मणिपुर के जो गवर्नर थे उनको नागालैंड का बना दिया गया, तो ला गणेशन। तो देखिए नागालैंड लिखा है तो नागा से क्या समझ में आता है, नाग यानी कि स्नेक। स्नेक किसके पास है, शंकर जी के पास, और शंकर जी के बेटे कौन है, गणेश जी। तो बन गया ना इनका रिलेशन। सो नागालैंड ला गणेशन, ध्यान रखना है आपको, ओके। नेक्स्ट है governor of Bihar appointed as governor of Meghalaya. अब बिहार के जो गवर्नर थे इनको मेघालय का अपॉइंट कर दिया गया है फागू चौहान को, ओके। मेघालय लिखा है ना यहाँ पे, तो देखिए मेघालय, तो मेघ यानी कि अगर मेघ बहुत ज़्यादा बरसेगा ना तो आप फट से भागोगे, तो भागो फागो, ठीक है। तो मेघ बरसेगा तो फट से भागते हैं ना हम लोग कि घर पहुंच जाए, कहीं आप बाहर हो मेघ बरसने लगा तो फट से पहुंच जाए, तो भाग फाग, ठीक है, ऐसे ध्यान रखना है, भाग फाग और फाग फागू, ओके, फागू चौहान। नेक्स्ट है governor of Himachal Pradesh appointed as governor of Bihar. तो गवर्नर जो है हिमाचल प्रदेश के, इनको अपॉइंट कर दिया गया है बिहार के गवर्नर राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेलकर को। अब देखिए कहा जाता है ना कि जो इंसान पहले से ही हार मान ले तो वो विश्व में वैसे भी कोई जीत हासिल नहीं कर पाएगा। तो आपको ऐसे ध्यान रखना है कि अगर कोई पहले से ही हार गया, मन में ही उसने ठान ली कि मैं हार गया, फिर तो विश्व में नाम नहीं बना पाएगा। सो विश्वनाथ अर्लेलकर, ठीक है, तो अब इनको अपॉइंट कर दिया गया है गवर्नर बिहार का, ओके। नेक्स्ट देखिए governor of Arunachal Pradesh appointed as lieutenant governor of Ladakh. तो लेफ्टिनेंट गवर्नर लद्दाख का अपॉइंट किया गया है ब्रिगेडियर बी डी मिश्रा को, ओके। सो देखिए जितने भी यूटी होते हैं वहाँ पे लेफ्टिनेंट गवर्नर अपॉइंट किए जाते हैं, ओके। तो लेफ्टिनेंट गवर्नर बन गए हैं कौन, बी डी मिश्रा, ठीक है। लद्दाख लिखा है ना, तो लद्दाख यानी कि लाद। अब देखिए बहुत ज़्यादा लोग जो है आपके ऊपर लद रहे हैं, बहुत ज़्यादा भीड़ है, ओके। तो भीड़ है तो लोग, लोग क्या है, लद रहे हैं, तो भीड़ है तो भीड़ बीडी, भीड़ है बीडी, तो बीडी मिश्रा, ओके। तो बीडी मिश्रा को अपॉइंट किया गया है लद्दाख का Okay, new lieutenant governor. Okay, देखिए मैं पूरी कोशिश कर रही हूँ कि आपको बहुत अच्छे से दिमाग में सेट हो जाए और आप exams में अच्छा कराएं इस टॉपिक से, ठीक है, गलत नहीं करना है आपको। ओके, नेक्स्ट से देखिए, क्योंकि इस टाइम आप डायरेक्ट ये सब चीज़ें पढ़ोगे ना बिल्कुल भी नहीं घुसेगा और अभी भी कंफ्यूजन हो रही होगी कि किसके कौन है। ओके, ये वीडियो आप देख लेना, बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस आपके यहीं से बन जाएंगे, ठीक है, ध्यान रखिएगा। और पुराना अगर आपने देखा होगा तो, तो बहुत ही अच्छी बात है, राइट। नेक्स्ट है देखिए, governor of Jharkhand appointed as governor of Maharashtra. किसको अपॉइंट किया गया? रमेश बाइस को। अब महाराष्ट्र लिखा है ना, तो देखिए महाराष्ट्र यानी कि म-, बड़ा राष्ट्र, ओके, तो कहते हैं ना बड़े बड़े शहरों में छोटी छोटी बातें होती रहती हैं, तो देखिए इतने बड़े राष्ट्र में भी ना कहीं ना कहीं बायसेस देखने को मिलता है ना, बायस वाला चीज़ हमें देखने को मिलती है। ओके, तो बायस बैस ऐसे ध्यान रखना है, रमेश बायस, ठीक है। तो इनको अपॉइंट किया गया है अब गवर्नर न्यू महाराष्ट्र का। ओके, ध्यान रखिएगा बहुत अच्छे से। नेक्स्ट अब हम पढ़ने वाले हैं न्यू high court judge. ओके, और इनके जो चीफ जस्टिस न्यू बनाए गए हैं, तो देखिए सबसे पहले M S justice Sonia Giridhar Gokani, इनको अपॉइंट किया गया है गुजरात high court का न्यू चीफ जस्टिस। अब यहाँ पर आप देखो किसकी बात हो रही है, सोनिया, तो सोनिया सोना, सोते कब है हम? रात में, तो रात यानी कि गुजरात high court. ओके, तो गुजरात high court का इनको न्यू चीफ जस्टिस अपॉइंट किया गया है। नेक्स्ट है श्री जस्टिस संदीप मेहता और इनको अपॉइंट किया गया है गुवाहाटी high court का न्यू चीफ जस्टिस। ओके, ध्यान रखना है आपको। Next is Shri justice Jaswant Singh and he is appointed as chief justice of Tripura high court. अब यहाँ पर आप देखो क्या लिखा है, जसवंत सिंह, तो इससे आप कैसे ध्यान रखोगे ना, तो देखो आप कहीं पे जा रहे हो, ओके, मान लो आप स्कूल जा रहे हो और आप अपने एक फ्रेंड के घर पहुँचे, तो वो जल्दी जल्दी ब्रेकफास्ट कर रहा है ना, तो वो क्या कह रहा है आपसे, अरे मैं पूरा तो खा लूँ, जस्ट वेट, पूरा तो खा लूँ, जस्ट वेट, तो जस्ट वेट जसवंत, पूरा खा लूँ Tripura, just wait Jaswant. Okay, so Shri justice Jaswant Singh is appointed as chief justice of Tripura high court. Okay, next is Shri justice N Kotiswar Singh and he is appointed as chief justice of Jammu and Kashmir and Ladakh. ठीक है, कोटीश्वर सिंह, तो देखिए कोटीश्वर, तो ईश्वर के सामने हम कोटि करते हैं, नमन करते हैं। ओके, सो आपको ऐसे इसमें ध्यान रखना है कि ईश्वर को नमन करते हैं, कोटि करते हैं, कहाँ जाते हैं? जम्मू एंड कश्मीर में जाते हैं, क्योंकि वहाँ पे मिलती है हमें वैष्णो माता। ठीक है, तो कोटि कोटि नमन करते हैं ईश्वर को, यानी कि कोटीश्वर सिंह कहाँ जाते हैं? जम्मू एंड कश्मीर में जाते हैं, क्योंकि वहाँ पे मिलती है माता। So Jammu and Kashmir and Ladakh का इनको अपॉइंट किया गया है एंड कोटीश्वर सिंह को। ठीक है, ध्यान रखना है आपको बहुत अच्छे से। नेक्स्ट आप देखिए अंकित एस तलाती और इनको अपॉइंट किया गया है president of council of institute of chartered accountant of India ICAI, और इसी का वाइस प्रेसिडेंट अपॉइंट किया गया है रंजीत कुमार अग्रवाल को। अब देखिए अकाउंटेंट की बात हो रही है तो इंडिया में अगर अकाउंटेंट, जो इंडिया का अकाउंट होगा, कहाँ पे क्या पैसा खर्च हो रहा है, ये सब चीज़ें, तो देखिए एक अकाउंट तो नहीं होगा, कई सारे सारे होंगे ना, तो बस आपको ध्यान रखना है एक अकाउंट नहीं होगा, अनेक होंगे, तो अनेक Aniket, so Aniket S Talati. Next is Neil Mohan and he is appointed as the new Indian American CEO of YouTube. अब देखिए यूट्यूब पे ना सबका मन लगा रहता है, इस पे सबका मन लगा रहता है, सबके मन को मोह लेता है। सो नील मोहन, ओके, सो, ध्यान रखना है आपको ऐसे। नेक्स्ट देखिए lieutenant general M V Suchindra Kumar and he is appointed as new vice chief of army. तो new vice chief of army किसको अपॉइंट किया गया? एम वी सुचेंद्र कुमार को, ठीक है, ध्यान रखना है आपको। नेक्स्ट है रुचिरा कंबोज एंड ये रुचिरा कंबोज जो है she is India permanent representative to the UN. तो यूनाइटेड नेशन की ये परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव है इंडिया की तरफ से, ओके। और इनको चूज किया गया है to serve as the commission chair during the sixty two session, okay. तो सिक्सटी टूवा जो सेशन होगा उसके लिए इनको चुना गया है, ओके। तो बस आपको ऐसे ही इनको ध्यान रखना है, रुचिरा कंबोज नाम है इनका, okay, Ruchira Kamboj, okay. Next है देखिए P V R Subrahmanyam and he is appointed as NITI Aayog CEO. बहुत इंपॉर्टेंट है, नीति आयोग के सीईओ किसको अपॉइंट किया गया? B V R Subrahmanyam, okay. बाकी इसके चेयरमैन कौन है, वाइस चेयरमैन कौन है, तो आप नीचे कमेंट करके बताइएगा, ओके। नीति आयोग के CEO V V R Subrahmanyam. अब देखिए नीति यानी कि एक तरीके से प्लानिंग, प्लानिंग हम करते हैं जब हम कोई अच्छा काम करने जाते हैं, है ना, तो वो हमारी चीज़ अच्छे से हो जाए इसलिए हम प्लानिंग या नीति बनाते हैं कि हमारा कोई भी काम जो हम करने जा रहे हैं, शुभ काम, वो अच्छे से हो जाए। शुभ यानी कि सुब्रमण्यम, शुभ काम के लिए हम प्लानिंग बनाते हैं ना, तो सुब्रमण्यम, ओके। तो आपको ध्यान रखना है सुब्रमण्यम जो है he is appointed as NITI Aayog new CEO, okay. Next है राजीव सिंह रघुवंशी और इनको अपॉइंट किया गया है new drug controller general of India, it means DCGI, okay. Drug control, right. तो देखिए ड्रग कंट्रोल जो होता है ना, तो ये ड्रग की सारी बातें या ड्रग का देखिए इंपोर्ट एक्सपोर्ट कैसा रहता है, एक तरीके से राज बन के रहता है। तो राज यानी कि राजीव सिंह रघुवंशी, तो ऐसे आपको ध्यान रखना है। देखिए ड्रग आप दुकान पे लेने जाओ आपको मिल जाएगा क्या? नहीं। ड्रग के लोग क्या करते हैं, स्मगलिंग करते हैं, ओके। कई सारे मूवीज में आपने देखा होगा, तो ये सारी चीज़ें कैसी रहती हैं, राज रहती हैं। तो राजीव कुमार रघुवंशी, ओके। नेक्स्ट है देखिए C A G G C Murmu और इनको अपॉइंट किया गया है, इनको सेलेक्ट किया गया है as external auditor of international labour organisation I L O, okay. So जो हमारे कैग है मुर्मू, इनको as a external auditor international labour organisation में सेलेक्ट किया गया है, ठीक है। तो ये बात भी आपको ध्यान रखनी है। ऑडिटर के फॉर्म में कहाँ पे, I L O में, ओके, सी ए जी यानी कि कॉम्प्ट्रोलर ऑडिटर जनरल को, ठीक है, ध्यान रखना है आपको। नेक्स्ट आप देखिए इंपॉर्टेंट ब्रांड एम्बेसडर्स अब हम पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहला है brand ambassador of renew by, किसको अपॉइंट किया गया? राजकुमार राव को। और ये ब्रांड एम्बेसडर हम लोग भी कई बार पढ़ भी चुके हैं। तो देखिए ब्रांड एम्बेसडर रेन्यू बाय, तो देखिए राजकुमार राव जब भी कोई नई न्यू मूवी लेके आते हैं तो हमेशा खुद को रेन्यू करके आते हैं, तो रेन्यू बाय राजकुमार। नेक्स्ट है brand ambassador of good dot ropes, किसको अपॉइंट किया गया? नीरज चोपड़ा को अपॉइंट किया गया है, ठीक है। तो देखिए गुड डॉट रॉप्स की बात हो रही है तो आपको ध्यान रखना है नीरज चोपड़ा। नेक्स्ट है brand ambassador of Bata India, किसको अपॉइंट किया गया है? तो ये अपॉइंट किया गया है दिशा पटानी को, ठीक है। तो देखिए आपसे कोई कह रहा है ना, तो आपने यहाँ पे जो बाटा लिखा है इसको आपने बता से कर दिया, ठीक है। तो कोई आपसे कह रहा है कि बता क्या कह रहा था, तो आप क्या कह रहे हो, पता नहीं मैं क्या कह रहा था। तो कभी कभी होता है ना ऐसा, आपसे कोई पूछ रहा है बता क्या कह रहा था, तो आप क्या कह रहे हो पता नहीं, तो पता नहीं, सो दिशा पाटनी हो जाएंगी, ठीक है।
ऐसे आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट देखिए ब्रांड एम्बेसडर ऑफ मैडी बडी किसको अपॉइंट किया गया था? अमिताभ बच्चन को। तो देखिए मैडी बडी तो यानी कि बडी यानी कि बड़ा भाई, तो मेरा बड़ा भाई ना हमेशा मुझे बचा के रखता है, है ना। तो बड़े भाई हमेशा बचा के रखते हैं ना अपने छोटे भाई बहनों को, तो बचा यानी कि बच्चन। ओके, सो अमिताभ बच्चन को अपॉइंट किया गया है मैडी बडी, ओके, जो एक फार्मास्यूटिकल कंपनी है, इसका ब्रांड एम्बेसडर अपॉइंट किया गया था। नेक्स्ट है brand ambassador of Krishi network app किसको अपॉइंट किया गया? पंकज त्रिपाठी। ओके, तो ये वही पंकज त्रिपाठी है मिर्जापुर वाले। ओके, कृषि नेटवर्क ऐप, तो देखिए कृषि जो है ना, तो जो भी किसान होता है अपना कामकाज बहुत अच्छे से करते हैं, राइट। तो कामकाज यानी कि पंकज त्रिपाठी। ओके, तो एक कृषि जो है यानी कि एक किसान, वो अपना कामकाज बढ़िया से करते हैं, तो कामकाज पंकज, तो पंकज त्रिपाठी को अपॉइंट किया गया है। नेक्स्ट है फैन कोड का ब्रांड एम्बेसडर रवि शास्त्री को। अब यहाँ पर आप देख रहे हो फैन कोड लिखा है, तो देखिए आप फैन लेने गए, आपने कोड लगा दिया, तो कोड हम क्यों लगाते हैं? ताकि हमारा जो प्राइस है वो थोड़ा कम हो जाए, है ना, सस्ता हो जाए वो चीज़, तो सस्ता यानी कि शास्त्री, सो रवि शास्त्री। नेक्स्ट है पोकरबाजी एम्बेसडर, और इनको अपॉइंट किया गया है इसको शाहिद कपूर को, यानी कि पोकरबाजी का एम्बेसडर शाहिद कपूर को। पोकरबाजी तो कहते हैं ना किसी को आप बार बार पोक कर रहे हो, पोक कर रहे हो, तो पोक कर रहे हो यानी कि हिट कर रहे हो, तो हिट यानी कि शाहिद, सो शाहिद कपूर हो जाएंगे। ओके, नेक्स्ट है देखिए the brand ambassador of Khadi and other handicraft of Bihar किसको अपॉइंट किया गया? मनोज तिवारी को। ठीक है, तो देखिए खादी के कपड़े जो है आपके मन को तो भाएंगे ना, तो मनोज तिवारी। ठीक है, नेक्स्ट है brand ambassador of gaming app S two S three किसको अपॉइंट किया गया? शाहरुख खान को। तो एस टू एस थ्री का ब्रांड एम्बेसडर शाहरुख खान को, और कई बार आपने एड भी देखा होगा इनका। नेक्स्ट है brand ambassador of Dish TV किसको? ऋषभ पंत को। ठीक है, वही ऋषभ पंत है जिनका भी रिसेंटली एक्सीडेंट भी हुआ था। ओके, डिश टीवी, तो देखिए आजकल शायद ही कोई ऐसा घर हो ना जहाँ पे डिश नहीं लगी हो, तो डिश टीवी आजकल सब घर में लगती है, तो सब ऋषभ, सब ऋषभ, सो ऋषभ पंत। ओके, नेक्स्ट देखिए brand ambassador of Bharti AXA life insurance किसको अपॉइंट किया गया है? विद्या बालन को। ठीक है, तो देखिए भारतीयों के पास ना एक्स्ट्रा लाइफ है, यानी कि भारतीयों के पास अच्छी विद्या है, तो भारतीयों के पास एक्स्ट्रा लाइफ कैसी है? एक्स्ट्रा लाइफ यानी कि एक्स्ट्रा लाइफ, क्यों? क्योंकि उनकी विद्या अच्छी है। सो विद्या बालन। ओके, सो वैसे भी इंडियंस जो है बहुत होशियार है ना, तो क्यों? क्योंकि उनकी विद्या बहुत अच्छी है, तो ऐसे ही आपको ध्यान रखना है। तो विद्या अच्छी है तो एक्स्ट्रा लाइफ भी अच्छी है। So Bharti AXA life insurance. Next है ब्रांड एम्बेसडर ऑफ फार्मेसी किसको अपॉइंट किया गया है? आमिर खान को। तो देखिए फार्मेसी क्या है, एक ऐप है जिसपे आप ऑनलाइन मेडिसिन ऑर्डर कर सकते हो, बट अगर कोई गरीब है ना तो क्या वो कर सकता है? नहीं, वो तो जाके काउंटर से ही लेके आएगा ना, डायरेक्ट हॉस्पिटल वगैरह से। तो बस आपको ध्यान रखना है कि फार्म इजी जो है एक ऐप है जो कौन यूज़ कर पाएगा भाई, अमीर लोग ही यूज़ कर पाएंगे, तो ऐसे ही आपको ध्यान रखना है। ठीक है, बस याद करने के लिए इसको ऐसे रिलेट किया गया है। नेक्स्ट देखिए लुइस विट्टन, और ये फर्स्ट इंडियन ब्रांड एम्बेसडर बनाई गई है दीपिका पादुकोण को। ठीक है, सो ध्यान रखना है आपको। नेक्स्ट देखिए brand ambassador of Punyakoti Dattu Yojana, जो कर्नाटका का एक गवर्नमेंट स्कीम है, किसको इसका ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया था? किच्चा सुदीप को। ओके, तो देखिए पुण्यकोटि दत्तू योजना, तो देखिए अगर आप किसी का पुण्य करना चाहते हैं ना, यानी कि अगर आप कोई ऐसा काम करना चाहते हैं जो पुण्य के बराबर है तो वो आपकी मन की इच्छा है, है ना। तो आपकी इच्छा होगी तभी तो आप पुण्य करोगे ना। तो इच्छा यानी कि किच्छा सुदीप को, ओके, सो ध्यान रखना है आपको। नेक्स्ट देखिए new brand ambassador Burjeel holding का अपॉइंट किया गया है शाहरुख खान को, ठीक है, ध्यान रखना है आपको। नेक्स्ट है देखिए Rohit Sharma and his wife Ritika Sajdeh brand ambassador of, तो इन दोनों लोगों को ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है Max Life Insurance Company Limited का। अब देखिए रोहित शर्मा है क्रिकेटर, ओके, तो देखिए जब तक रोहित शर्मा अपनी बॉल हिट करते रहेंगे तब तक उनकी जो लाइफ है मस्त चलेगी, उनकी जो मैक्सिमम लाइफ है ना मस्त, उसको इंश्योरेंस चलता रहेगा, इंश्योरेंस मिलता रहेगा। तो बस आपको ऐसे ही ध्यान रखना है, जब तक अच्छा क्रिकेट करेंगे, जब तक अच्छा क्रिकेट खेलेंगे, हिट करेंगे, ओके, तो हिट करेंगे तो मैक्सिमम लाइफ उनकी इंश्योरेंस भी देगी, यानी कि मैक्सिमम लाइफ में उनको इंश्योरेंस मिलेगा और लाइफ अच्छी हो जाएगी। तो उनके साथ साथ उनकी वाइफ रितिका को भी बनाया गया है। तो देखिए हित और ऋतिक एक जैसा लग रहा है, हित ऋतिक, तो रोहित शर्मा एंड रितिका सजदे जो उनकी वाइफ है, इन दोनों लोगों को अपॉइंट किया गया है मैक्स लाइफ इंश्योरेंस कंपनी का न्यू ब्रांड एम्बेसडर। नेक्स्ट है Bandhan bank brand ambassador appoint किया गया है सौरव गांगुली को, ओके, ध्यान रखना है आपको। नेक्स्ट देखिए brand ambassador of Navi technology. अब नावी टेक्नोलॉजी का भी आपने बहुत ज़्यादा ऐड देखा होगा, तो इसका ब्रांड एम्बेसडर किसको अपॉइंट किया गया, एम एस धोनी को। तो देखिए नवी यानी कि हमें रिलेट करना है, नवी यानी कि नया, ओके। तो देखिए आजकल इतनी ज़्यादा न्यू टेक्नोलॉजी आ रही है कि पुरानी जो चीज़ें हैं ना वो गायब हो जा रही हैं, धुल जा रही हैं, तो धुल जा रही हैं यानी कि धोनी, धुलना धोनी, सो एम एस धोनी को अपॉइंट किया गया है नावी टेक्नोलॉजी का न्यू ब्रांड एम्बेसडर। नेक्स्ट है Indian tech brand Noise appoint new brand ambassador Virat Kohli. तो देखिए जो एक इंडियन टेक ब्रांड है नॉइस, इसने अपॉइंट किया है विराट कोहली को अपना नया ब्रांड एम्बेसडर। तो देखिए विराट कोहली जैसे ही सिक्स मारते हैं ओके गेम में, तो श-, क्या हो जाता है, नॉइस हो जाता है। तो नॉइस यानी कि नॉइस का अपॉइंट किया गया है विराट कोहली को, okay. Myntra has sign its brand ambassador for its beauty category में किसको किया गया है, अनुष्का शर्मा को। तो ब्यूटी कैटेगरी में मिंत्रा ने साइन किया है as a ambassador Anushka Sharma को, ठीक है, ध्यान रखना है आपको। नेक्स्ट देखिए nutrition company Herbalife Nutrition India Private Limited is partnering with international women's cricketer as a dash nutrition in sponsor, okay. So देखिए हर्बल लाइफ न्यूट्रिशन जो है, ओके, जो एक इंडिया का प्राइवेट लिमिटेड, इसने पार्टनरशिप की है किसके साथ, स्मृति मंधाना के साथ न्यूट्रिशन स्पॉन्सर की तरह। अब देखिए न्यूट्रिशन स्पॉन्सर बनाई गई है स्मृति मंधाना। तो आप ना अगर हर्बल चीज़ों को अपनाते हो, हर्बल चीज़ों को अपनाते हो हर्बल, तो आपका स्मृति और आपका मन दोनों बिल्कुल हेल्दी रहेगा। कैसे याद रखना है, हर्बल लाइफ आप अपनाते हो तो आपका स्मृति और मन दोनों बढ़िया रहेगा। सो स्मृति मंधाना, राइट। नेक्स्ट है आप देखिए sports brand Puma India brand ambassador. तो देखिए sports ब्रांड जो है इंडिया पूमा का किसको अपॉइंट किया गया है brand ambassador, captain Harmanpreet Kaur, जो वुमेन्स क्रिकेट टीम की कैप्टन है, ठीक है। हरमनप्रीत कौर को पूमा इंडिया जो sports है उसका ब्रांड एम्बेसडर अपॉइंट किया गया है, ध्यान रखना है आपको।
नेक्स्ट है plant based meat brand Uncrave as ambassador, किसको अपॉइंट किया गया? वीर दास को। ओके, नेक्स्ट है Hyundai Motor India Limited has its roster of brand ambassador. तो देखिए ये एक नहीं चार चार लोगों को बनाया गया है, यस्तिका भाटिया, रेणुका सिंह ठाकुर, स्मृति मंधाना and Shafali Verma and Jemimah Rodrigues. Okay, तो इन लोगों को हुंडई मोटर ने अपना ब्रांड एम्बेसडर अपॉइंट किया गया है। तो देखिए बस आपको ऐसे ही इनका नाम बिल्कुल ध्यान नहीं रखना है, यहाँ से मे बी क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, बट अगर आ जाता है तो आपको ऑल ऑफ these he correct करना है, क्योंकि चार लोग हैं इसमें, Yastika Bhatia, Renuka Singh Thakur, Smriti Mandhana, Shafali Verma and Jemimah Rodrigues. Okay, next देखिए बिहार का स्टेट आइकन अपॉइंट किया गया है किसको? मैथिली ठाकुर को। मैथिली ठाकुर को आपने देखा होगा, बहुत अच्छा गाना गाते हैं ये। ओके, सो बिहार का स्टेट आइकन किसको बनाया गया? मैथिली ठाकुर को। ओके, तो ध्यान रखना है आपको। सो अब हम करने वाले हैं कुछ दो चार क्वेश्चन जिससे हम देखेंगे कि हमें कितना याद हुआ है। So first question is who among the following has been appointed as the new chairman of railway board. निम्नलिखित में से किसे रेलवे बोर्ड का नया चेयरमैन नियुक्त किया गया है? तो देखिए हमने कैसे ध्यान रखा था कि जैसे हम रेलवे का नाम सुनते हैं तो ट्रेन याद आती है, ट्रेन से कहाँ जा रहे हैं? लाहौर। सो लाहौर यानी कि Lahoti. So option B is the correct answer, Anil Kumar Lahoti. Okay, next is who among the following has been appointed as the brand ambassador of Renew by. अब निकले, निम्नलिखित में से रेन्यू बाय का ब्रांड एम्बेसडर किससे नियुक्त किया गया है? सो देखिए किससे नियुक्त किया गया है रेन्यू बाय का? तो देखिए कौन आता है अपने आप को बार बार रिन्यू करके, कौन लेके आता है? Rajkumar Rao. Okay, so option B हो जाएगा करेक्ट आंसर। I hope आपको याद आ रहा होगा, ठीक है, थोड़ा सा आपको पहले खुद सोचना है। नेक्स्ट है who among the following has been appointed as the chief justice of Gujarat high court. निम्नलिखित में से गुजरात उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश किसे नियुक्त किया गया है? तो देखिए मुख्य न्यायाधीश किसे नियुक्त किया गया है? गुजरात। थोड़ा सा सोचिए आप खुद से, गुजरात यानी कि रात, और रात में हम क्या करते हैं? सोते हैं, तो सोते यानी कि सोनिया। सो ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट आंसर, है ना। सो जस्टिस सोनिया गिरिधर कोंकणी को अपॉइंट किया गया है। नेक्स्ट है recently CP Radhakrishna has been appointed as governor of which state. तो सीपी राधाकृष्ण को कहाँ का गवर्नर अपॉइंट किया गया है? तो देखिए मैंने आपको बताया था ना कि सीपी राधाकृष्ण, तो राधा कृष्ण को आप कहाँ नहीं रखोगे, झाड़ियों में नहीं रखोगे अगर वो आपके घर आएंगे ना, तो झाड़ी यानी कि झारखंड। ओके, तो सीपी राधाकृष्ण को कहाँ का राज्यपाल नियुक्त किया गया है? झारखंड का। ओके, सो ऑप्शन सी हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर। ओके, इस तरीके से आपको सारे क्वेश्चंस करने हैं अपॉइंटमेंट से रिलेटेड, एंड I hope ये वीडियो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी आपके exams के लिए। एंड अभी तक आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया तो आप कर सकते हैं, बहुत अच्छी अच्छी वीडियो आएंगी आगे जो आपका जीके और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कराएगी। ओके, सो pdf के लिए आप learn with tricks channel से जुड़ सकते हैं। तो मिलेंगे अब नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.